Hello everyone, welcome back to Kiran kaur's kitchen. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी भिंडी और प्याज की इतनी टेस्टी सी रेसिपी जिसे आप एक बार बनाएंगे तो हमेशा इसी तरह से बनाना पसंद करेंगे। तो हमेशा की तरह वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक, साथ ही में चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने 250 ग्राम भिंडी ले ली है। तो मैंने भिंडी को अच्छे से वॉश करके इसे पोंछ करके सुखा लिया था। उसके बाद हम भिंडी के ऊपर और नीचे का जो हिस्सा है उसे कट कर लेंगे और उसे चार टुकड़ों में इस तरह से हम कट कर लेंगे। तो देखिए कुछ इस तरह से मैंने इसे काट लिया है भिंडियों को। तो इस तरह से सारी भिंडियों को मैं अच्छे से कट करके रे-, रेडी कर लूँगी। तो देखिए यहाँ पर सारी भिंडियाँ हमारी कट हो चुकी है। तो अब इसमें हम थोड़े से मसाले लगाएंगे। तो यहाँ पर मैं लगा रही हूँ एक चम्मच नमक। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक एक ऐड कीजिएगा। साथ ही में इसमें हम ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल-, हल्दी पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। साथ ही में इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच बेसन। तो इस तरह से आप बनाकर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी रेसिपी आपकी भी बनेगी। तो यहाँ पर हमने ऐड कर लिया एक चम्मच बेसन। तो सारे मसालों को अच्छे से हम हाथ से मिक्स कर लेंगे। तो सारे मसालों को भिंडी के साथ मिक्स करके हम इसे साइड में रख लेंगे। तो चलिए आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई रख ली है गैस पर। इस पर हम दो चम्मच तेल ऐड कर लेंगे और जो हमने भिंडी को मसाले लगाए थे उसे हम इसमें ऐड करके इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से हम भून लेंगे, ताकि जो है मसाले अच्छे से रोस्ट हो जाए, बेसन भी अच्छे से रोस्ट हो जाए इसके साथ। तो मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भिंडी को हम रोस्ट कर लेंगे। इस तरह से ना रोस्ट करने से जो भिंडी का चिपचिपापन है वो भी ख़त्म हो जाता है, साथ में रेसिपी भी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो भिंडी हमारे अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं, इसे हम निकाल लेंगे प्लेट में। उसके बाद उसी कढ़ाई में फिर से हम दो से तीन चम्मच तेल ऐड कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर ऐड कर लिया तेल। उसके बाद इसमें हम एक छोटा चम्मच जीरा ऐड करेंगे। जैसे ही जीरा थोड़ा क्रैक हो जाए इसमें हम हरी मिर्च ऐड करेंगे। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। साथ ही में कुछ कड़ी पत्ते ऐड करेंगे और अच्छे से हम इसे क्रैक होने देंगे। जैसे ही जीरा और सारे मसाले क्रैक हो जाए इसमें हम ऐड करेंगे प्याज। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज इस तरह से स्लाइसेस कट करके ले लिए हैं। तो प्याज को भी हम दो से तीन मिनट तक पकाएंगे ट्रांसपेरेंट होने तक।
तो देखिए यहाँ पर प्याज भी हमारा अच्छे से कुक हो चुका है। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ टमाटर। तो मैंने यहाँ पर एक छोटा सा टमाटर लिया है, इसे भी लंबे लंबे स्लाइसेस में कट करके हम प्याज के साथ ऐड कर लेंगे और इसे भी हम एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे। उसके बाद इसमें हम जो हमने भिंडी फ्राई करके रोस्ट करके रखी हुई थी वो ऐड कर लेंगे। तो सारे मसाले तो हमने इसमें ऐड कर ही लिए हैं, बस इसे हम मिक्स कर लेंगे प्याज और टमाटर के साथ। उसके बाद इसमें हम आधा चम्मच आमचूर पाउडर ऐड करेंगे, साथ ही में आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करके हम इसे ढक करके सात से आठ मिनट तक पकाएंगे ताकि भिंडी हमारी अच्छे से कुक हो जाए। तो देखिए यहाँ पर सात से आठ मिनट हो चुके हैं और हमारी जो प्याज और भिंडी ki sabji है बन करके रेडी है। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी है। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।